हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी। आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। और अभी अभी मेरे सारे काम ख़त्म हुए हैं और मैं आ गई हूँ नहाकर धूप में थोड़ी देर के लिए। और धूप अगर हमें मिल जाती है ना, खासकर सर्दियों में नहाने के बाद, तो सोने पे सुहागा हो जाता है। ऐसा बहुत अच्छा लगता है जब हम नहा के निकले और हमें धूप मिल जाए। तो मेरा जो चारपाई था ये इधर था, तो मैं अभी उधर मैंने कर दिया है धूप की साइड, क्योंकि इस साइड धूप अब लगभग ख़त्म हो चुकी है, बहुत जल्दी धूप चली जाती है। और अभी मेरे मैं ना ठंडे ठंडे पानी से थोड़े बहुत मतलब कि काम, देखिए सुबह हम उठते हैं ना, हम Housewife, और विन विंटर की बात कर रही हूँ मैं, तो मतलब कि हो ही जाता है। गर्मियों से तो बहुत ज़्यादा लेट ही हो जाता है, क्योंकि अगर मेरे आंगन में धूप होता है ना तो मैं यहीं पर बैठे बैठे कुछ काम भी करती हूँ ना तो, तो शरीर में मेरे आलस आ जाता है और इस तरह करके मेरा ना लगभग देर हो जाता है। आप समझ जाइए मेरा कहने का मतलब। और फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए, मैं मुझे तो सारे काम मेरे ख़त्म हो ही गए थे। फिर मैं अभी बालों में कंघी वगैरह करके थोड़ा तैयार हो मैंने हो हो ली, क्योंकि अगर बाल में अगर कंघी नहीं करूँगी ना फिर ऐसे ही ऐसे ही धरे रहेंगे और फिर मन नहीं करेगा। और मुझे अभी बनाना है खाना। तो देखिए यहाँ पर मैं चावल को धोकर डाल दे रही हूँ डेगची में, और यहाँ पर आ, मैं छोड़ दूँगी धीमी आंच में, ये बनते रहेंगे। उसके बाद फिर मैं सब्ज़ी बनाऊँगी दूसरे चूल्हे पर, तो सब्ज़ी बनाने की तैयारी करूँगी। और आज ना मैं कुछ स्पेशल सब्ज़ी बनाऊँगी, वो क्या बनाऊँगी अभी आप ब्लॉग पर बने रहिए, आप सभी को पता चलेगा। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर सबसे पहले मैं अयांश के लिए बना देती हूँ खिचड़ी दूसरे साइड, क्योंकि उसका खिचड़ी जो बनाती हूँ मैं वो कभी-कभी मूंग दाल और चावल और नमक हल्दी डालकर बस उसका ऐसे सिंपल सा खिचड़ी बना देती हूँ। वैसे तो मैं उसे वही चीज़ खिलाती हूँ जो चीज़ हम खाते हैं, लेकिन जो हम चावल बनाते हैं ना तो वो उतना नहीं खाता है, एक दो बार मुंह में लेता है निवाला, लेकिन उतना नहीं खाता है। और अभी ये देखिए फ्रेंड्स, अभी आप सब सोचोगे कि क्या है ये, तो इसे ना कहते हैं सहजन का फूल, मुनगा फूल भी हम लोग कहते हैं। तो ये है सहजन का फूल जो होता है ना, फूल की सब्जी बनाऊंगी। और इसकी बहुत तरह के रेसिपी बनती है, जैसे कि चावल के साथ इसका रोटी बनता है, छिलका रोटी, और वो काफ़ी अच्छा लगता है, बहुत अच्छा लगता है। पर आज मैंने नहीं बनाया क्योंकि मेरे पास उतना, मतलब कि मैं सोची ना कि अगर मैं रोटी बनाऊंगी तो मुझे चावल भिगोने के लिए अभी देना पड़ेगा और फिर टाइम नहीं है। और अचानक मेरा मन किया ना कि मैं बनाती हूँ, मेरे घर में सब्जी नहीं था, तो ना मुझे ना हल्का सा अपने जो मेरा ये पेड़ है ना आंगन में, ये सहजन का पेड़ है, आप सब जानते ही होंगे, तो मैं बहुत ऊपर,
मेरी नज़र तो वैसे कम है लेकिन मेरे हस्बैंड की नज़र पड़ जाती है ऊपर, और इतना मतलब दिख तो रहा था नीचे से कि एकदम हल्का सा है, लेकिन वो ना छत पे से मतलब दूसरी तरफ जो लगा हुआ है उस पर चढ़ के फिर इतना तोड़ दिए। तो आज मेरा काम बन गया और ये फ़र्स्ट टाइम मैं खा रही हूँ।
ये सहजन का फूल मतलब इस सीज़न में फ़र्स्ट टाइम तो अच्छा ही लगेगा। और जब शुरू शुरू हम कोई भी चीज़ खाते हैं, नई चीज़ें तो अच्छी ही लगती है। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, इसमें ना मतलब कि आप समझ जाइए टाइम लग जाता है हल्का फुल्का, क्योंकि जो इसके फूल है उसको एक एक करके तोड़ना है और इसको जो डंठल है इसके डंठल से अलग करना है फूल को। तो मैं यहाँ पर धूप, पहले तो मैं बाहर ही, मैंने सोचा कि बरामदे में ही इसे कर लूँगी जल्दी से, पर नहीं हो पाता है। फिर मैंने कहा कि फिर मैं इसे धूप में ही लेकर आ जाती हूँ और धूप में ही बैठ के इसके सारे डंठल को फूलों से अलग कर लेती हूँ। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, बहुत बारीक बारीक छोटे छोटे थे, लेकिन ये बहुत ज़्यादा बड़े जब हो जाते हैं, ये फूल जब खिल जाते हैं ना, तो इसी फूल से जो सहजन होता है वो निकलता है और उसकी हम सब्ज़ी खाते हैं, जिसे हम ड्रमस्टिक बोलते हैं। इसी फूल से वो निकलता है, पर अभी नहीं है। और इसका बहुत सारी रेसिपी बनते हैं, जैसे कि मैंने बताया। अभी तो मैं सिर्फ सब्ज़ी ही की शेयर करूँगी, और अगर नेक्स्ट टाइम मेरे हस्बैंड ने इसको मतलब तोड़ लेंगे ऐसा इत्तेफाक से, क्योंकि वो जल्दी आ, मतलब तोड़ते नहीं हैं। अगर घर में रहते हैं और खाना बनाने के टाइम ऐसे हो जाता है तो फिर हो जाएगा, क्योंकि ये ना अभी तुरंत जैसे ही फूल निकलता है ना, सहजन इतने जल्दी बड़े होते हैं ना, विद इन वन हफ्ता के अंदर इसमें से ना ड्रमस्टिक निकलने लगेंगे और फिर इसका जो स्वाद है वो फिर नहीं आता है वैसा जैसा आना चाहिए। और ये मार्केट में भी मिलता है, लेकिन बहुत ज़्यादा महंगे मिलते हैं। आप सभी के कमेंट आते हैं कि मैं आ, क्या लगाती हूँ अयांश को, तो ये है mamaearth का coco soft body lotion for babies और with coconut milk and turmeric से ये बना है। और ये फ्रेंड्स 24 आवर मॉइस्चराइज रखता है बेबी की स्किन को, और क्योंकि इसमें है कोकोनट मिल्क और ये मॉइस्चराइज रखता है स्किन को और स्मूथ बना देता है। अगर इरिटेशन होता है स्किन तो उसको भी ठीक कर देता है। और इसमें है टर्मरिक, और टर्मरिक हम सब जानते हैं कि टर्मरिक में एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होता है और उसकी हेल्प से इन्फेक्शन अगर होता है ना हमारे बच्चे की स्किन में तो वो भी ठीक कर देता है। इसको लगाना भी बहुत इजी है, इसको पंप करना है और इस बॉडी लोशन को जहां हमें लगाना है स्किन पर वहां लगा देना है। थोड़ी देर मसाज करना, ये अपने आप एब्जॉर्ब हो जाएगा हमारे बेबी की स्किन में। और इसे हम चाहे तो ट्वाइस ऑफ डे लगा सकते हैं। ये प्रोडक्ट मेड सेफ सर्टिफाइड है, एलर्जी सर्टिफाइड है, डर्मेटोलॉजिकली टेस्टेड है। mamaearth के सभी प्रोडक्ट हार्मफुल केमिकल फ्री होते हैं और ऑल नेचुरल होते हैं। कूपन कोड जो शो हो रहा है स्क्रीन पर, अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो आपको मिलेगा 20% ऑफ और mamaearth के वेबसाइट पर ही ये काम करेगा और mamaearth के एप्लीकेशन पर।
आप ये प्रोडक्ट ले सकते हैं mamaearth के वेबसाइट से, Amazon, Nykaa, Purplle and Flipkart और mamaearth के ऐप से। mamaearth का आप कोई भी प्रोडक्ट ख़रीदते हैं ना तो आपके ऑर्डर आईडी से वेबसाइट एक ट्री को प्लांट करता है और इसका एग्जैक्ट लोकेशन, पिक्चर और आप सभी को ना मेल के द्वारा भेज दिया जाता है। mamaearth ने हाल ही में अपना ऑफिशियल ऐप लॉन्च किया है। अगर आप इसको डाउनलोड करते हैं तो आपको जल्दी सेल्स के बारे में पता चलेगा और एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी मिलेगा।
अब एक और खुशखबरी ये है फ्रेंड्स कि mamaearth के प्रोडक्ट आपको ऑनलाइन वेबसाइट पर तो मिलते ही है, लेकिन अब आपको अपने घर के आसपास के स्टोर में भी मिलेगा। तो अगर आपके घर के आसपास mamaearth का स्टोर अभी तक खुल चुका है तो ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए अयांश को जब तैयार मैंने कर दिया, रेडी कर दिया ना, तो अब ये सोने के लिए जिद कर रहा है। तो मैं सबसे पहले इसको सुला लूँगी क्योंकि ये सुबह जब से उठा है ना तब से ये सोया ही नहीं है। तो ये एक बार सो जाए ना फिर मैं आराम से फ्री होके अपना सारा घर का काम करूँगी।
यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स अयांश ना बिल्कुल भी कैमरे में भी देखने के लिए तैयार नहीं हो रहा है क्योंकि इसको है सोना। और अभी मैं सीधे इसको ले जाती हूँ अंदर वाले रूम में।
यहाँ पर ना मेरे रूम में इतना ज़्यादा ठंड लगता है बाहर वाले रूम में कि मैं क्या ही बताऊँ। बाहर वाले रूम में मैं कभी अयांश को सुलाती नहीं क्योंकि सीलन की वजह से ना अजब सी स्मेल तो आती ही है, लेकिन अंदर वाला रूम ठीक है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो गर्मा गर्म भी रहता है। अब मैं यहाँ पर आ गई हूँ। ये जो मुनगा के फूल है ना, इसको मैं अच्छे से एक दो बार पानी से धो लेती हूँ ताकि अगर इसमें ये तो ऐसे खुले ही रहते हैं पेड़ में तो धूल मिट्टी बहुत ज़्यादा निकलती है और इसका साफ़ जब हम धोते हैं ना पूरा अच्छे से साफ़ भी हो जाता है। आप खुद ही देख लीजिए इसका कलर चेंज हो गया। अब मैं इसमें ना धोकर कम से कम एक बॉयल जब आएगा ना तो एक मिनट तक इसको पकने दूँगी ताकि इसमें से जितना भी कसेला पैन है वो निकल जाए, फिर ये बहुत ज़्यादा खाने में अच्छा लगता है। यहाँ पर मैंने कुछ मसाले लिए हैं, लहसुन लिया है और ये मसाले मैंने वही काली मिर्च, जीरा और लाल मिर्च, लहसुन और अदरक नहीं है मेरे पास तो अदरक मैंने नहीं लिया, वैसे हम ले सकते हैं। उसके बाद मैंने आधा प्याज लिया है और उसके बाद मसाला मैंने पीस लिया। यहाँ पर देखिए इसमें बॉयल आ गया है और बस इसको थोड़ी देर के लिए मुझे पकाना है, उसके बाद मैं गैस को बंद कर दूँगी। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स मैंने आलू बॉयल होने के लिए पहले ही रख दिया था, तो यहाँ पर आलू बॉयल हो गए हैं। और ये जो सब्ज़ी बनती है ना, वैसे बस सिंगल इसकी सब्ज़ी में बनाऊँगी ना तो उतने अच्छे नहीं लगेंगे और इसी वजह से मैंने आलू के साथ ये मिलाकर ही हम लोग इधर बनाते हैं।
और बाकी कोई भी सब्ज़ी के साथ इसका कॉम्बिनेशन इतना अच्छा नहीं लगता है और सिर्फ मैं इसी का सब्ज़ी बनाऊंगी तो फिर भी वो इतना अच्छा नहीं लगेगा। तो ये देखिए जो मैंने बॉईल किया था ना उसको मैं पहले अच्छे से निकाल लेती हूँ और इसमें से जितना भी एक कसीलापन रहता है ना बॉईल करने से वो हट जाता है। और अगर हम ज़्यादा देर तक पकाएंगे तो इसमें से जितना न्यूट्रिशन है वही पक जाएगा, उसमें सब पानी में आ जाएगा, बस बॉयल आने तक। और ये ना पूरा जब हम बॉयल करते हैं तो थोड़ा ये सॉफ्ट भी हो जाता है। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने प्याज वगैरह कट कर लिया है और जैसे हम आलू की सब्ज़ी बनाएंगे और इसके साथ मिक्स करेंगे ना तो इसका आ, मतलब अच्छा ही लग, मुझे तो अच्छा लगता है। आ, जिसको जिसको और ये जो लोग खाते हैं ना उनको ज़रूर मालूम होगा इसका टेस्ट कैसा होगा। और ये बहुत ज़्यादा ये इसमें विटामिन्स होते हैं, हम सब जानते हैं जो ड्रमस्टिक होता है वो भी बहुत हमें खाना चाहिए। और इसमें देखिए ज़्यादा मसाले यूज करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा मसालेदार भी बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है। हम इसे सिंपल सब्ज़ी जैसे बनाते हैं ना वैसे ही बनाएंगे। तो मैंने देखिए सारे मसाले इसमें मैंने डाल दिए, टमाटर भी डाल दिया है और नमक बस डाला है। इन सारे मसालों को मैं भून कर देखिए सारे मसाले मेरे भून चुके थे। मैं इसमें ये जो मुनगा के फूल है वो डाल दिया है, आलू डाल दिया है और अब इनको बहुत अच्छे से मुझे भूनना है। बहुत अच्छे से यानी कि भूनेंगे हम जितना ना उतना ही ये सब्ज़ी अच्छा लगेगा। और इसमें सारे मसाले अब्जॉर्ब हो जाएंगे। अगर हम इसे ग्रेवी वाले बनाना चाहते हैं तो ग्रेवी वाला भी बना सकते हैं। और ऐसे ही अगर दाल है और चावल है या फिर रोटी है तो हम सूखी सब्ज़ी भी बना सकते हैं। ये पराठे के साथ भी ये सब्ज़ी काफ़ी अच्छी लगती है। तो बस यहाँ पर देखिए ये सब्ज़ी बन चुकी है। और उसके बाद अभी मैं खाना वगैरह खा लिया है, मैंने बच्चों को भी खाना दे दिया। और देखिए मेरे यहाँ आंगन से धूप चला गया है और दोपहर का टाइम हो गया है अभी, मतलब सारा खाना पीना बच्चों को खिलाते स्कूल से वो लोग आ गए थे। ऐसे तीन बज जाता है मेरा, क्योंकि बच्चे ही आ, आते हैं अढ़ाई बजे कभी आते हैं या फिर दो पैंतीस में, तो उनका पैर हाथ धोते करते मेरा ना तीन या साढ़े तीन खाना खाते हो जाता है, क्योंकि विंटर का सीज़न है बच्चों का। वहीं स्कूल में ही दो बज जाते, दो दस बजे, दो बज के दस मिनट पे छुट्टी होती है। घर आते आते उन लोग का मतलब टू थर्टी हो जाता है या फिर टू, हाँ आधा घंटा या बीस मिनट पच्चीस मिनट ऐसे टाइम लग जाता है घर आने तक। तो मेरा खाना वगैरह खाते हैं बर्तन धोने तक तीन और या कभी-कभी साढ़े तीन भी बज जाता है। तो फ्रेंड्स जैसे ही बच्चे स्कूल जाते हैं सुबह छः बजे मैं उठती हूँ, लेकिन दस मिनट पहले का ही अलार्म मेरा है। और मैं अपना ब्रश वगैरह करती हूँ दस मिनट में, फिर बच्चों का जो लंच बनाना, तब जाके अभी मुझे टाइम मिलता है। साढ़े तीन बज गया है। और फ्रेंड्स इसी तरह कैसे दिन पे जाता है पता ही नहीं चलता। मेरे पास बहुत सारी लेडीज़ का कमेंट भी आता है कि हम Housewife है और हमारे लिए बिल्कुल भी टाइम नहीं मिलता है। फिर भी जब वो जॉइंट फैमिली में रहती है ना, फिर भी कुछ जॉइंट फैमिली अच्छी नहीं मिलती है किन्हीं किन्हीं को और उनको ताने भी सुनने को मिलता है। तो फ्रेंड्स ये नॉर्मल बात है, ये आम बात है कि देखिए जब चार लोग रहते हैं ना तो हम कितना भी कर लेते हैं, उनको सुनाने का मौका अगर मिलता है तो वो लोग छोड़ते नहीं हैं और दो क्या चार बात भी सुनाते हैं। तो बस यहाँ पर अभी पाँच बज गया था और मैं बच्चों का यहाँ पे होमवर्क वगैरह देख रही थी और इनको डांट भी लगा रही थी क्योंकि ये याद नहीं किए थे। क्योंकि फ्रेंड्स पढ़ाई के टाइम पढ़ाई और प्यार के समय प्यार और खेल के समय खेल, यही मेरा मानना है। तो इसी वजह से जब ये लोग याद नहीं करते ना, मैं थोड़ा सा डांटती तो हूँ बच्चों को। तो फ्रेंड्स यहीं तक थी आज की मेरी वीडियो। उम्मीद करती हूँ आप सभी को अच्छी लगी होगी। Bye bye.